हेलो फ्रेंज, अनिता अज वेज कीचेन में आप सभी का स्वागत है आज की मेरे रेसिपी है मावा बर्फी मावा बर्फी हम सिर्फ दो चीजों से बनाने वाले हैं इस बर्फी में मैंने न मिल्क पाउडर, न चासनी, न कंडेंस मिल्क से यूज नहीं किया है इस बड़फी को हम सिर्फ दूद और सक्कर से बनाएंगे और इसका स्वाथ बहुत ही जवर्जस्त होता है तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं मैंने एक मोटे तले का कराई लीया है इसमें मैंने दो चमल चितना पानी डाला है इससे क्या होगा हम दूद जो उबालेंगे वो तले में नहिए चिफीप केगा यह ट्रीक है आप इसे जरूर फोलो करें यहां मैंने एक लिटर के करीद दूद लिया है आप यहां कोई भी दूद ले सकते हैं आपके घण में जो डेली का दूद आता है वो ले सकते हैं या फिर पेकेट वाला दूद भी ले सकते हैं दूद को मैंने पहले से उबाल कर रखा था यहां मैंने फिलेम को हाय कर दिया है जिसे दूद में जल्दी से उबाला जाए दूद में उबाला गया है अब हम flame को कर देंगे मीडिम और इसे चलाते हुए तब तक उबालेंगे जब तक दूद वन थड न हो जाए या फिर यह गारह हो के मावा के तरह न हो जाए इसे हम लगातार चलाते हुए पकाएंगे गारा करेंगे फिलेम को मैंने मीडियम ही रखा है हाई फिलेम करने से ये नीचे चिपकने लगेगा और इसमें जल्ले की स्मेल आने लगेगी इससे बर्फी का स्वाद खराब हो जाएगा इसलिए हम इसे लगातार चलाते हुए गारा करेंगे देखें हमारा दूद में उबाल आ रहा है इसके साइड में जो मलाई बैठ रही है उसे हम खुरच के दूद में डालते जाएंगे इससे दूद चल्दी गारा हो जाएगा और इसका स्वाद भी बर जाएगा देखें यहां दूर गाढ़ा हो गया है यहां मेरी चार बरे चमच सकर डाला है मीठा आप थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं सकर जैसे जैसे घुलेगा यह अपना पानी छोड़ेगा तब यह थोड़ा पतला हो जाएगा फिर आप टेंशन ना ले इसे चलाते रहेंगे तब यह फिर से गाढ़ा हो जाएगा आप यहां फिलिवर के लिए इलाइची पाउडर या फिर केसर डाल सकते हैं मैंने यहां कुछ भी नहीं डाला है यहां देखिए मावा हमारा कराई छोड़ने लगा है इसे हम चेक कर लेते हैं मैंने चेक करने के लिए थोड़ा सा मावा को निकालकर ठंडा होने के लिए रग दिया था यह ठंडा हो गया है इसका हम गोली बना कर देखेंगे यह हातों में नहीं चिपक रहा है मतलब मावा हमारा वर्फी जमने के लिए तयार है मैंने यह एक प्लेट को घीर से गिरिस कर लिया है आप वर्फी को किसी भी चीज में प्लेट या ट्रे में जमा सकते हैं अब हम वर्फी के मिश्रन को प्लेट में डालेंगे और इसे अच्छी तरह से फैला लेंगे देखिए मैंने वर्फी को अच्छी तरह फैला लिया है मैंने वर्फी को सिल्वर वर्ख से डेकॉरेट किया है आप इसे किसी वे ड्रैप रूट्स के साथ भी डेकॉरेट कर सकते हैं देखिए मैंने सिल्वर वर्क लगा लिया है, अब इसे हम जमने के लिए 2 गंटा छोड़ देंगे, अगर वर्फी खाने की जल्दी हो ता आप इसे फ्रीज में आदा गंटा के लिए रख सकते हैं, वर्फी हमारा 2 गंटे बाद अच्छी तरह जम गिया है, इसे हम चाकू से पिशेस में कट कर लेंगे, आप वर्फी को मंचाहा सेव दे सकते हैं, मैंने वर्फी को स्क्वेर सेप में कट कर लिया है, देखिए हमारा फिस कितना अच्छा बाहर निकल आया है, ये वर्फी खाने में बहुत ही स्वादिश लगता है, इस वर्फी को इस दिपावली में आप ज़रूर ट्राय करें और अपने परिवार के साथ इंजोय करें और आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले साथ ही वेल आइकन को प्रेस